तो आज जो Q3 FY23 का इंडिया GDP नंबर आएगा ग्रोथ यूर ऑन यूर बेसिस पे एक्सपेक्टेड है 4.5% के आसपास हमारा जो एक्रोमिस का पोल है वो इंडिकेट करता है 4.6% का नंबर SBI कहता है 4.5% पे आएगा यूर ऑन यूर ग्रोथ नंबर जब हम RBI की बात करें तो December 2022 के मीटिंग में RBI ने बताया था कि उनका प्रोजेक्शन 4.4% था Q3 के लिए पर उनका FY23 का नंबर 6.8% पे था उसके बाद January में of course Advanced GDP Estimate आते है FY23 के लिए Advanced GDP Estimate 7% पे आया तो शायद से RBI का नंबर 10 to 20 बिप्स या 0.1 to 0.2% से ये particular quarter में बढ़ेगा तो largely 4.5% के आसपास वो नंबर expected है जब हम last year और उसके पहले वाले साल की बात करें तो last year GDP ग्रो हुआ 5.5% से और उसके पहले वाले साल जो की COVID साल था FY21 था Q3 FY21 वो साल में around half percent से बड़ा था जो Q3 का GDP नंबर था वो तो already एक काफी low base पे 4.5% के आसपास ग्रोथ पर ये particular number काफी important रहेगा क्योंकि जब हम देखते हैं कि rate hiking cycle काफी अच्छी तरीके से kick-off हो चुका है तो अब उसका impact GDP नंबर पे कैसे आएगा वो उस पे market की नजर रहेगी और जो दूसरा part है largely high frequency indicators कहता है कि एक strong number expected है क्योंकि जब हम largely tax collections को देखे consumption को देखे तो काफी strong numbers clock हो रहा है वो particular metrics पे तो GDP का number 4.5% अब और market की नजर GDP के नंबर पे